Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको टू व्हीलर्स, चाहे वो Motorcycle हो चाहे वो स्कूटर हो, टू व्हीलर में यूज होने वाले FI system यानी कि Fuel Injection सिस्टम के बारे में बताऊंगा। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊंगा कि क्यों टू व्हीलर से Carburetor को हटा के FI system को इंट्रोड्यूस किया गया, FI system के क्या Advantages है, क्या Disadvantages है और ये किस तरह से काम करता है। आगे हम इस वीडियो में इस बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि Carburetor को क्यों हटाया गया, क्या वजह था इसके पीछे। तो देखिए, कोई भी टू व्हीलर हो वो उसमें क्या होता है कि इंजन जो है वो पावर कैसे प्रोड्यूस करता है, मैं आपको पहले ये समझाता हूं। देखिए, इंजन क्या जो सिलेंडर होता है, इस सिलेंडर के अंदर में जब एयर और फ्यूल, फ्यूल मतलब हो गया पेट्रोल, यानी कि जब हवा और जो पेट्रोल है वो इस जो हमारा इंजन का सिलेंडर है इसके अंदर में जब आता है और जब उस मिक्सचर का कंप्रेशन होता है और उसके बाद जब उसका कंबशन होता है तो इंजन पावर प्रोड्यूस करता है। ठीक है, ये इसके बारे में तो मैंने आपको बहुत बार बताया है। अब देखिए होता क्या है, अगर ये जो एयर और फ्यूल का जो मिक्सचर है उसका जो रेशियो है अगर वो प्रॉपर हो तो उस प्रॉपर एयर फ्यूल रेशियो से ये होता है कि हमें अपने Motorcycle या फिर स्कूटर से सही एफिशिएंसी फ्यूल की और सही इंजन का परफॉर्मेंस मिलता है, पावर आउटपुट बेहतर मिलता है। लेकिन अगर ये रेशियो गड़बड़ा जाए तो क्या होता है, या तो हमें कभी जो फ्यूल की एफिशिएंसी वो एकदम ड्रॉप हो जाता है, माइलेज एकदम कम हो जाता है, या फिर हम लोग को पावर नहीं मिलता, चाहे हम जितना भी एक्सेलेरेटर ले लें, ये सब प्रॉब्लम आता है। अब मैं आपको बताऊं कि यहां पे आपको यह समझना जरूरी है कि जो एयर और फ्यूल रेशियो है इससे जुड़ा हुआ दो चीज है, एक है लीन मिक्सचर और दूसरा है rich mixture. अब मैं आपको समझाता हूं कि देखिए, जो एयर फ्यूल रेशियो होता है उसका एक रेंज होता है। रेंज ये है ट्वेल्व is to one से लेकर fourteen point seven is to one. मैं आपको समझाता हूं कि इसका क्या मतलब होता है। पहले देखिए, ट्वेल्व is to one का मतलब हो गया कि ट्वेल्व यानी कि बारह पार्ट ऑफ एयर, बारह पार्ट ऑफ हवा और एक पार्ट ऑफ पेट्रोल, जब ये मिक्स होके एक बार पे जाता है तो इंजन के अंदर में क्या होता है कि हमें एफिशिएंसी या फिर परफॉर्मेंस वो बेहतर देखने को मिलता है। और आइडियली जो पेट्रोल गाड़ियां होती है वहां पे इसका range twelve is to one से लेकर fourteen point seven is to one तक होना चाहिए। अब लीन मिक्सचर का मतलब ये हो गया कि जब हमारा जो रेशियो जा रहा है इस इंजन के सिलेंडर के अंदर में, जब वो हमारा fourteen point seven is to one होगा, यानी कि हवा ज़्यादा जाएगा पेट्रोल कम जाया जाएगा, तो वो लीन मिक्सचर कहलाता है। और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हम लोगों को हमारे इंजन से फ्यूल की एफिशिएंसी, माइलेज ज़्यादा बेहतर मिलता है। वहीं जब ये ratio twelve is to one या उससे कम या उसके आसपास हो जाता है, यानी कि बारह पार्ट ऑफ हवा जाएगा, एक पार्ट ऑफ पेट्रोल जाएगा, तो वो हो जाता है rich mixture. और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हम लोगों को अपने इंजन से परफॉर्मेंस, पावर, स्पीड वगैरह ज़्यादा बेहतर मिलता है। ठीक है, तो आप ये समझ गए।
अब ये जो सही रेशियो है वो जब Carburetor को यूज़ किया जाता है हमारे इंजन में, तो उस टाइम पे क्या होता है कि Carburetor ही इस रेशियो को सेट करके इस इंजन के सिलेंडर के अंदर में भेजता है। अब आपको पता ही होगा कि Carburetor जब आप सुने होंगे कि जब, जब जो जिन गाड़ियों में Carburetor का यूज़ किया जाता है वहाँ पे आपने सुना होगा ट्यूनिंग के बारे में, आपने सुना होगा ट्यूनिंग के बारे में। ट्यूनिंग बेसिकली होता क्या था? ट्यूनिंग होता है कि वहाँ पे कुछ स्क्रूज वगैरह होते हैं, कुछ नॉब होता है Carburetor में। जब हम लोगों को फ्यूल की एफिशिएंसी ज़्यादा चाहिए तो हम लोग ट्यूनिंग सेट करते हैं, थोड़ा जो स्क्रू उसे बढ़ा देते हैं, यानी कि एयर को ज़्यादा भेजने लगते हैं तो हम लोग को एफिशिएंसी बेहतर मिलने लगती है। जब हम लोगों को ज़्यादा पावर चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं कि ज़्यादा पेट्रोल भेजने के लिए उस स्क्रू को यानी कि ट्यूनिंग फिर सेट करते हैं Carburetor का, हम लोग क्या करते हैं उसे कम कर देते हैं, पेट्रोल ज़्यादा भेजने लगते हैं ट्यूनिंग करके। तो ये सब जो Carburetor जिन गाड़ियों में यूज़ किया जाता है वहाँ पे ये सब मैनुअली करना पड़ता है, खुद से करना पड़ता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, और सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये था कि कुछ लोगों को स्पीड चाहिए, कुछ लोगों को चाहिए कि फ्यूल की एफिशिएंसी ज़्यादा बेहतर हो, किन्हीं को माइलेज चाहिए, एवरेज चाहिए, कुछ लोगों को दोनों चाहिए, माइलेज भी चाहिए और स्पीड भी चाहिए। लेकिन ये सब जो Carburetor का यूज़ किया जाता था Motorcycle में, उसमें पॉसिबल नहीं था मैनुअली सेट कर पाना। और इसी को ऑटोमेटिकली चेंज करने के लिए हमारे जो टू व्हीलर्स है वहां पे एफ I system यानी कि Fuel Injection सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया, उसे इंप्लीमेंट किया गया, क्योंकि यहां पे ये सब कुछ ऑटोमेटिकली और इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल होता है ई सी यू के द्वारा। जी हाँ, F I system में ई सी यू यानी कि इंजन कंट्रोल यूनिट होता है और वो इन सब चीज़ों का ध्यान रखता है स्पीड वगैरह के हिसाब से। चलिए अब हम लोग बात करते हैं एफ I system के बारे में डिटेल में। फ्रेंड्स, Fuel Injection सिस्टम में जो फ्यूल टैंक होता है उसके साथ जो फ्यूल पंप है वो लगा हुआ होता है, और वहीं दूसरी तरफ जो हमारा इंजन का सिलेंडर है उसके साथ उसके ऊपर में यहाँ पर यानी कि हेड में जो सिलेंडर हेड है वहां पे फ्यूल इंजेक्टर लगा हुआ होता है। अब बेसिकली होता क्या कि जो फ्यूल टैंक से उस फ्यूल को यानी कि जो पेट्रोल है उससे फ्यूल पंप खींचता है और उससे जो फ्यूल इंजेक्टर है वहां तक भेजता है। उसके बाद फ्यूल इंजेक्टर उस फ्यूल को स्प्रे करता है यानी कि इंजन के सिलेंडर के अंदर में भेजता है। अब मैं आपको बताऊं कि यहां पे चेंज ये हुआ है कि जो फ्यूल इंजेक्टर होता है उसके साथ सेंसर लगा हुआ होता है और इस सेंसर जो है वो जितना फ्यूल सिलेंडर के अंदर में जा रहा है उस डेटा को लगातार सेंस करते रहता है और वो इस सिग्नल को भेजता है ई सी यू यानी कि इंजन कंट्रोल यूनिट में। और जो ई सी यू होता है वो रेट ऑफ जितना भी यानी कि फ्यूल जा रहा है इंजन के सिलेंडर के अंदर में उस रेट को वो कंट्रोल करता है, मॉनिटर करता है, सुपरवाइज करते रहता है। यानी इकोनॉमिकल राइड के लिए क्या होता है, लीन मिक्सचर जाता है, और जब परफॉर्मेंस चाहिए, पावर चाहिए, एक्सेलरेशन चाहिए तो ई सी you rich mixture भेज देता है। अब हम लोग इस चीज़ को एक एग्जांपल के हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या होता है, जब सिटी के ट्रैफिक वाले कंडीशन में, भीड़ भाड़ वाले जगह पे अब आप गाड़ी को चलाते हो, अपने टू व्हीलर को चलाते हो, तो वहाँ पे क्या होता है कि आप अचानक से ब्रेक लगाते हो, अचानक से एक्सेलेरेटर लेते हो, फिर से ब्रेक लगाते हो, और ये जो स्टॉप एंड गो है वो लगातार चलते रहता है। और ई सी यू क्या करता है, ई सी यू आपका जो थ्रॉटल में आप जो चेंज कर रहे हो, एक्सेलेरेटर ले रहे हो, उसे छोड़ रहे हो, इससे ई सी यू लगातार कंटिन्यूसली मॉनिटर करते रहता है। अब मैं आपको बताऊं कि इसके अलावा क्या होता है कि जब आप हाईवे के जब हाईवे में आप गाड़ी को चलाते हो, हाईवे में क्या करते हैं हम लोग, लगातार एक स्टेडी स्पीड में अपना हम गाड़ी को पकड़ के चलाते रहते हैं। उस टाइम पे क्या करता है ई सी यू, इस चीज़ को सेंस करता है स्पीड को, और फिर क्या करता है वो लीन मिक्सचर और सेमी रिच मिक्सचर, इन दोनों मिक्सचर को अल्टरनेटली भेजते रहता है। यानी कि एक बार लीन मिक्सचर जाएगा, फिर सेमी रिच मिक्सचर जाएगा, फिर लीन मिक्सचर जाएगा, ये ऑटोमेटिकली चलते रहता है। और वहीं उसी हाईवे पे जब स्टेडी आप चलते चलते एकदम से एक्सेलेरेटर लेते हो तो तुरंत ई सी यू उस चीज को सेंस कर लेता है और फिर क्या करता है वो, फिर एकदम से वो रिच मिक्सचर भेज देता है। और ये सब कुछ ऑटोमेटिकली कंट्रोल होता है, जो कि Carburetor में कर पाना पॉसिबल नहीं था। तो फ्रेंड्स, इसीलिए Carburetor के जगह पे F I system को, Fuel Injection सिस्टम को यूज किया गया और इससे इतना कुछ आपको चेंज देखने को मिल जाता है। फ्रेंड्स, अब अगर हम लोग F I system के Advantages की बात करें तो सबसे पहला एडवांटेज है वो ये है कि पावर का जो आउटपुट होता है वो कंसिस्टेंट होता है। Carburetor का जगह इनकंसिस्टेंट नहीं होता, यहाँ पे आपको कंसिस्टेंट पावर का आउटपुट देखने को मिलेगा। इसके साथ ही जो फ्यूल का एफिशिएंसी है वो ज़्यादा बेहतर होता है एज कंपेयर टू Carburetor. इसके अलावा जो एमिशन होता है, यानी कि जो फ्यूल जल रहा है हमारा इंजन के सिलेंडर के अंदर में, वो ज़्यादा क्लीनर होता है। अनबर्न्ड फ्यूल या फ्यूल का जो वेस्टेज है वो कम होता है। इसके साथ ही यहाँ पे जो ऑपरेशन होता है इंजन का वो स्मूथ होता है, रनिंग भी स्मूथ होता है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको ये फायदा होगा कि जब आप ठंड के दिनों में, ठंड के टाइम पे अपने Motorcycle को स्टार्ट करोगे, अपने स्कूटर को स्टार्ट करोगे, तो वहां पर आपको स्टार्टिंग का प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा, जो कि Carburetor में अक्सर देखने को मिलता था। इसके अलावा जो हमारा यहाँ पर राइडिंग मोड में एडजस्टमेंट हो जाता है, आप कैसे गाड़ी चला रहे हो उस हिसाब से सारा कुछ ऑटोमेटिकली एडजस्ट होते जाता है। इसके अलावा तो आपको यहाँ पे जो थ्रॉटल का रिस्पॉन्स है, यानी कि आप जितना तेजी से रिस्पॉन्स दोगे थ्रॉटल में वो एक्यूरेट होगा। ऐसा नहीं कि आप एक्सेलेरेटर ले रहे हो एक्सेलेरेटर नहीं हो रहा या कम करो, इस तरह का प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं देखने को मिलने वाला है। लेकिन F I system का जो Disadvantages है वो सबसे पहला ये कि आपका मेंटेनेंस कॉस्ट कहीं ना कहीं बढ़ जाता है, आपको ज़्यादा खर्च करना पड़ेगा इसे मेंटेन करने के लिए। और इसके साथ ही जो इनिशियल कॉस्ट होता है इन गाड़ियों का, आपने देखा भी होगा कि इनका प्राइस ज़्यादा होता है, तो आपको इन गाड़ियों को खरीदने के लिए ज़्यादा पैसा भी खर्च करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये था F I system और Carburetor के ऊपर video. I am sure video आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.